नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया भर में एक फिल्म ने तहलका मचा रखा है। इस पे बहुत चर्चा है। ब्लॉकबस्टर फिल्म ओपनहाइमर में जिस तरह से एटम बम बनाने वाले वैज्ञानिक के बारे में चर्चा है, यह बताया गया है कि किस तरह से ये वैज्ञानिक अभी तक दुनिया की सबसे बड़ी विभीषिका को जन्म देता है, वह है एटम बम। और आज हम इस पे चर्चा करेंगे क्योंकि 6 अगस्त पूरी दुनिया में हिरोशिमा का भयानक दिन के तौर पे मनाया जाता है। उसी दिन दुनिया का पहला एटम बम गिराया गया था जापान के हिरोशिमा में। यह फिल्म और एटम बम, क्या रिश्ता है इनके बीच, इस पे हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज आपके साथ हम बात करेंगे पड़ताल में एक ऐसी फिल्म के बहाने एक ऐसे गंभीर मुद्दे पर जिसने बहुत समय बाद पूरी दुनिया का ध्यान खींचा है। यह फिल्म है ओपेनहाइमर और हमने देखा है कि जिस तरह से यह फिल्म ब्लॉकबस्टर है, इसमें जिस तरह से भारत सहित पूरी दुनिया में दोबारा से एटम बम को और एटम बम बनाने वाले वैज्ञानिक के बारे में कहानी किस्सा सामने लाए हैं। यह फिल्म और ज्यादा हमें याद दिला रही है। 6 अगस्त हिरोशिमा दिवस है। दुनिया ने विभीषिका देखी थी एटम बम की और उस बम को बनाने वाली यह फिल्म, मतलब उस व्यक्ति के बारे में कहानी है इसमें, कैसे आज की तारीख में दुनिया एटम बम को याद करे, हिरोशिमा दिवस की जो विभीषिका है उसे याद करे।
देखिए, अलग अलग मुद्दे इसमें आते हैं। एक तो है ओपेनहाइमर के ऊपर जो फिल्म केंद्रित है। हकीकत तो ये है कि एक इंसान ने ये बॉम्ब तो बनाया नहीं, ओपेनहाइमर टीम को लीड कर रहा था और इस टीम में 125,000 वैज्ञानिक, इंजीनियर्स और एक्सपर्ट्स मौजूद थे। 125,000। ये पहली बार विज्ञान में इतने बड़े पैमाने पे एक टीम बना और बॉम्ब बनाने के पीछे जो उसके इंडस्ट्रियल शक्तियाँ थी, जो फैक्ट्रियाँ थी, जो उस पर भी काम चल रहा था, उसको लेके करीब हाफ ए मिलियन यानी पाँच लाख लोग इस प्रोजेक्ट में मौजूद थे। एक लाख बना गया।
ये जो एटम बम बनाया गया, जिसमें एक शख्स के ऊपर फिल्म है जो लीड कर रहे थे।
तो हाँ, देखिए, ये भी एक किस्सा है कि ये एटम बॉम्ब कुछ फिजिसिस्ट्स में ने बैठ के कमरे में एक फॉर्मूला निकाला, उससे बम बना, ये एक जो प्रचार था उस वक्त भी था, अभी भी इस फिल्म के ज़रिए कुछ हद तक वही प्रचार चलता है, वो गलत है। ये पहली बार विज्ञान का इतने बड़े पैमाने पे, इतने जिसको कहेंगे इंडस्ट्रियल स्केल पे विज्ञान की याचिका, विज्ञान की एक्सपेरिमेंट जो है हुई। और इस एक्सपेरिमेंट आप जानते हैं उसका परिणाम था एटम बॉम्ब, जो दुनिया में एक सबसे बड़ा एक परिवर्तन किया कि ऐसे विनाशकारी अस्त्र ने, अस्त्र हमने बनाया जिससे सब हम दुश्मनों को नहीं खुद के भी हम डिस्ट्रॉय कर सकते, बर्बाद कर सकते, पूरी दुनिया को बर्बाद कर सकते हैं।
जी। हम्म।
ये ओपेनहाइमर शख्स इस हिसाब से उसकी क्या कहेंगे, उसकी प्रतीक है कि विज्ञान का परिवर्तन का।
शख्स हैं।
पर ये विज्ञान का जो परिवर्तन है ये एक बहुत बड़ा टेक्नोलॉजी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के परिवर्तन था कि सेंट्रल स्टेज पे विज्ञान पहुंचता है। सिर्फ विनाशकारी शक्ति तो पहले भी थी, पर अब विनाशकारी शक्ति ऐसी होती है कि शहरों को एक बम जैसे हिरोशिमा, Nagasaki जो उसका तीन दिन बाद होता, 6 अगस्त हम इसीलिए याद करते हैं, हिरोशिमा Nagasaki दोनों शहर है, 6 अगस्त को हिरोशिमा में गिराया गया था।
जी।
और इस बॉम्ब की विभीषिका सिर्फ अब ये नहीं है कि अमेरिका को लगा था कि हम पूरा दुनिया पे अब काबू पा लेंगे क्योंकि हमारे पास एटम बम है और किसी के पास नहीं है।
जी जी।
तीन साल बाद सोवियत यूनियन ने उसको बम गिरा के, बम विस्फोट करके दिखाया कि वो शक्ति दूसरे देशों में भी हो सकती है।
हम्म।
और आप जानते हैं आज कितने सारे देश हैं जिनके पास बम है।
बॉम्ब है।
और सबसे जो चिंताजनक कहें, खतरनाक बात कहें कि हम न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट जो उस वक्त की डिमांड थी, जो फिजिसिस्ट बम बनाए उनकी भी, उस तरफ न बढ़ के हम और भी बम बनाने के होड़ में लगे हुए हैं, बोर्ड बनी हुई।
और हो, और होड़ बनी हुई है और होड़ लगी हुई और लोग भूल भी जा रहे हैं, इसलिए हम बार बार अपने कार्यक्रम में याद भी दिलाते हैं कि ये जो विभीषिका है जिसके बारे में ये फिल्म भी जिक्र करती है कि अंत इसका एक विभीषिका में हुआ, इतनी बड़ी विभीषिका में, और इस किताब में भी जिक्र है और इस किताब में जो हॉलोकॉस्ट था।
इस किताब के बारे में हम ज़रा दो शब्द बताना चाहेंगे।
जी।
हमने विज्ञान जत्था एक की थी 1987 में, तो ये जो किताब है उसकी उस वक्त हमने इसको बनाया था। हमारा एक मित्र है एन डी जयप्रकाश करके, उनकी एग्जीबिशन थी, उसके ऊपर हमने ये किताब बनाया था। तो स्लाइड्स उनके जितने थे हमने यहाँ पर ट्रांसफ़र किया है। तो पहली बात तो है कि ये बॉम्ब की सबसे विभीषिका कहे या दहस्त कहे, जो भी कहे, वो देखिए वो तस्वीर है जो दीवार पे सिर्फ छवि के रूप में इंसान बन जाता है, इंसान का कोई चिन्ह नहीं होता है।
जी। हम्म।
तो हाँ वेपराइज हो जाता है और उसका जो सिर्फ शैडो और दीवार के ऊपर उसमें क्या कहेंगे एक फोटोग्राफ के तरह रह जाता है।
ये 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 तस्वीर जी।
तो ये तो इस तरह के और भी इस तरह के तस्वीरें हैं तो आप देख सकते हैं।
जी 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 जी। हम्म।
पर ये जो तस्वीरें हैं, ज़रा पिछले वाले पे जाएंगे एक बार। दूसरी बात ये है कि ये बॉम्ब की जो इंसान के साथ किया हुआ उसके तस्वीर नहीं मिलता, बहुत कम मिलता है। एक जापानीज फोटोग्राफर है जिन्होंने उस फिल्म को फोटोज़ को खींचा था और किसी ने फोटोज़ को खींचा नहीं था। बाद में जो अमेरिकन वहाँ रिपोर्टर्स गए थे उनकी फोटोग्राफ भी जब्त कर लिया था अमेरिकन सरकार ने, वो सीक्रेट था। साठ के दशक में जाके वो फोटोग्राफ्स निकलते। बीस साल तक देखा कि बिल्डिंग्स दहस्त हो गई, विध्वस्त हो गई, इंसान को क्या हो उसका बहुत कम था।
हम्म हम्म। इंसान का क्या हुआ?
सात साल बाद आपके फोटोग्राफ, एक फोटोग्राफर है उसके कुछ फोटोज है उस वक्त के, और ये तस्वीरें, ये तस्वीरें हाँ वो फोटोग्राफर भी है मत्शिगो जो थे, उनके तस्वीरें सात साल बाद जब अमेरिकन जो ऑक्यूपेशन फोर्स जब चले जाते तो फोटोग्राफ देखने को मिलते हैं।
जी। मेरे ख्याल से ये आ, जी। जी।
और उसके पहले वाले अगर आएंगे तो ये था बच्चों की याद जो उन्होंने बाद में पेंटिंग्स में उतारे थे, उसकी तस्वीरें मिलती है।
जी।
यह है याद की, लोगों की याद की जो है उस वक्त क्या हुई थी। <coughs> तो ये दृश्य जो है हमारे लिए हर बार देखने की ये ज़रूरत है, क्योंकि ये एक ऐसा बम नहीं है जो कि कुछ लोग मरेंगे, ऐसा बम है शहरों को विध्वस्त कर देंगे और पुश्तैनी पुश्तैनी इसमें जो है जहर शरीर में रह जाता है।
सभ्यता नष्ट। हम्म। हम्म।
तो ये जो चीज़ है, इसीलिए बम बनाने वालों की, और उसमें आइंस्टाइन भी शामिल थे, उनकी चिट्ठी की वजह से बम शुरुआत किया था एफ डी आर रूजवेल्ट ने, रूजवेल्ट ने।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कोशिश की थी कि बम न विस्फोट की जाए जापान पे। रूजवेल्ट मर गए मर गए थे, ही डाइड कुछ दिन पहले ही बम गिराने के, ट्रूमैन प्रेसिडेंट बने थे और उन्होंने बम को सिर्फ स्वीकार नहीं किया, उन्होंने सरमा सराखे में कर लिया कि इसके बदौलत जापान के ऊपर हम छोड़ेंगे तो सोवियत यूनियन भी हमसे डरेगा और हम पूरे दुनिया पे काबू पा लेंगे।
जी। हम्म।
ये जो चीज़ थी, और इससे Peace Movement भी शुरू होता है। ये सब दृश्य जो देख रहे हैं इसका शुरुआत भी है कि Peace Movement जो कि साइंटिस्ट ने शुरू किया था।
इसके बाद ही होता है।
तो ये साइंस साइंटिस्ट की ये भी कलंक है कि उन्होंने बम बनाया था, और ये भी है कि उन्होंने इसका मुखालफत की था किया था।
जी। और उसके बाद, हाँ, उसके बाद।
और Peace Movement के शुरुआत शुरुआत आइंस्टाइन, बर्ट्रेंड रसल जैसे लोग और।
आपके जो क्या कहेंगे, Peace Movement में जितने साइंटिस्ट शामिल हुए थे, इस इस आशा से शामिल हुए थे कि हमने बम बनाया है, इसका असलियत बताएंगे तो Peace Movement के ज़रिए हम बम को, बम जो है उसको ख़त्म भी कर सकते हैं।
कम से कम लोग विश्वास भी करेंगे। जी, खत्म किया जा सकेगा।
आज तक भी हम उसमें सफल नहीं रहे, पर हमारा ये हिरोशिमा दिवस पे ख़ास तौर से हमें हर बार इस संकल्प को दोबारा लेना चाहिए कि बम अगर विस्फोट, कोई न्यूक्लियर वॉर अगर होगा तो दुनिया बचेगी।
जी, बचेगी नहीं। जी प्रबीर, अभी हमने चर्चा की युद्ध की विभीषिका की। इस समय Ukraine युद्ध चल रहा है, उस पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं। इसी दौरान एक अहम बैठक होती है जो रूस बुलाता है अफ्रीका के देशों की। ये होती है सेंट पीटर्सबर्ग में। यहाँ पर जो बैठक हुई है इसमें तमाम मुद्दों के साथ जो एक अहम मुद्दा है वह Ukraine युद्ध पर भी है, और साथ ही साथ जो ग्रेन डील है, यानी जो अनाज की यहाँ पर अफ्रीका के देशों में जाता था रूस का अनाज, उसे लेकर भी काफ़ी चर्चा हुई। ये कैसे बैठक से क्या हासिल आपको लगता है हुआ है?
देखिए, पहली बात तो बैठक एक तरफ से औपचारिक बैठक है, फॉर्मल डिस्कशंस है। अफ्रीका के इकोनॉमिक रिलेशंस, पॉलिटिकल रिलेशंस रूस के साथ क्या होगा, और रूस के साथ जो साफ तस्वीर है, रूस के साथ अफ्रीका के पुराने संबंध रहे हैं, ख़ास तौर से लिबरेशन के वक्त, क्योंकि जो इंपीरियलिस्ट पावर्स थे, फ्रांस थे, इंग्लैंड थे, पोर्तुगल थे, बेल्जियम थे, इनके खिलाफ जो संघर्ष हुआ था उसमें सोवियत यूनियन की मदद बड़े पैमाने पे इन जगहों पे मिली गई थी।
जी।
और इसीलिए वहाँ पर अफ्रीका में रूस की छवि, चाहे सोवियत यूनियन रहे ना रहे अभी, पर रूस की छवि अभी भी काफ़ी अच्छा है। और ये अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के यूनियन की छवि अच्छी इसीलिए नहीं है क्योंकि वो हमेशा जो कॉलोनियल पावर्स थे उनके साथ थे। और ये चाहे वो यूनाइटेड नेशंस हो, चाहे और जगह पे हो, साउथ अफ्रीका के जो रेशियल इशू पे जो लंबी लड़ाई लड़ी गई थी यूनाइटेड नेशंस में, ये सब लेकर रूस की जो संबंध रहे रूस के अफ्रीका के साथ, तो इस बैठक में वो बातें बार बार आई। ख़ास तौर से बुर्किना फासो को लीडर ने वो चीज़ ख़ास तौर से जिक्र किया।
जी,
तो बुर्किना फासो की जो प्रेसिडेंट है, तो अभी उन्होंने इस चीज़ का जो जिक्र किया है, रूस की नाजिज़म के ख़िलाफ़ यूरोप में भूमिका और ख़ास तौर से एंटी कॉलोनियल भूमिका जो जिक्र किया है, तो यह चीज़ आज इसीलिए ज़्यादा प्ले कर रहे हैं क्योंकि हमने बहुत बार जिक्र किया है कि फ्रांस के ख़िलाफ़ इस वक्त काफ़ी नाराज़गी है और अफ्रीका के ख़ास तौर से उन देशों में जिनको फ्रैंकोफोन अफ्रीका कहा जाता है, जो कि फ्रांस फ्रांस की कॉलोनी रहे हैं।
अफ्रीका के देशों में।
तो इन लोगों को, अफ्रीकन मुल्कों को अमेरिका और यूरोप को उस तरह से वो नहीं देखते जिस तरह वो रूस को देखते हैं।
जी।
चीन अभी भी सबके लिए एक प्रश्न चिन्ह है, क्योंकि चीन की पुराने संबंध इस तरह से है नहीं, संबंध नया है, पर दूसरे कॉलोनियल पावर्स के संबंध पुराना है, अच्छे संबंध नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो इस संदर्भ में रूस की जो ग्रेन डील की जो आप जिक्र कर रहे थे, उसको अगर आप देखें तो ग्रेन डील में अफ्रीकन देश ये छः देशों को फ्री ग्रेन जो देने की प्रॉमिस किया है, इससे उन्होंने ये नहीं कहा कि बहुत बड़ी बात है, उन्होंने कहा कि हमें ग्रेन चाहिए और कैसे हमें मिलेगी ये चीज़ हमें साफ होना चाहिए।
जी जी जी। हम्म। हम्म। हम्म जी।
पर इसमें जो हमने पहले भी जिक्र किए हैं कि इस पे अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि इस ग्रेन डील फाइनेंशियल सैंक्शंस जो रूस पे है इसके ऊपर काफ़ी डिपेंड करता है।
जी जी जी। हम्म।
ग्रीन डील रूस पर डिपेंड नहीं करता और फाइनेंशियल डीलिंग्स को रूस के साथ करना छोटे मुल्कों के लिए बहुत दिक्कत है।
जी।
बड़े मुल्क है, हिंदुस्तान है, इंडिया है, तो इंडिया के लिए आसान है कि हम उनको युआन में देंगे, ये तो हम दिरहम्स में देते हैं, ये तो हम रुपी में देते हैं, तो रूबल तो उनका करेंसी है, हमारे पास तो रूबल है नहीं, तो ये रूपी रूबल एक्सचेंज कर सकते हैं।
जी। रू, रूबल में देते हैं। जी, हमारे पास नहीं है। हम्म।
तो अलग अलग तरीके हमारे पास हैं, पर इन छोटे मुल्कों का वो सहूलियत नहीं है। तो उनके लिए अगर वो बैंक के ज़रिए, स्विफ्ट बैंकिंग सिस्टम के ज़रिए रूस को, रूस की कंपनियों को पेमेंट नहीं कर पाएंगे, उनके लिए बड़ी मुश्किल है।
जी।
तो पुतिन लगातार कहा था और अभी भी कहता है कि Ukraine के साथ हमारा ग्रेन डील तभी हम एक साथ कर सकते हैं, ब्लैक सी की ग्रेन डील तभी हो सकती है जब दोनों पक्षों की ये ग्रेन्स भेजना, फर्टिलाइज़र भेजना, दोनों पक्ष, Ukraine रूस को दोनों पक्ष कर सकते हैं।
हम्म। जी।
अगर सिर्फ Ukraine भेजेगा, हमने पहले भी जिक्र किया है
जी, जिसका जिक्र जो हम खबर शेयर कर रहे हैं उसमें भी है।
कि ज़्यादातर उनकी Ukraine की ग्रेन्स अमीर देशों के पास गया है, गरीब देशों के पास बहुत कम ही गया है।
जी। अमीर देशों में गया और इन देशों के पास नहीं पहुंचा था।
और रूस की ग्रेन्स और फर्टिलाइज़र्स जिस पर हम भी डिपेंड करते हैं, अगर बैंकिंग सिस्टम के ज़रिए पेमेंट नहीं होता तो अफ्रीकन देशों के लिए बहुत मुश्किल पड़ रहा है।
जी।
ये बात पुतिन भी कहा और रूस का और दूसरे अफ्रीकन देशों ने भी कहा, पर उसका कुछ हल अभी देख निक, निकला नहीं है।
निकला नहीं है समिट से। जी।
इस, इस समिट पे निकलने का संभावना नहीं है जब तक फाइनेंशियल सिस्टम जो अभी इस वक्त अमेरिका कंट्रोल कर रहा है उसका, उसके अंदर कोई एक्सेप्शन ना किया जाए ग्रेन्स के लिए, तो बड़ा मुश्किल है।
अगर वो कोई राहत नहीं देते हैं और ट्रांजैक्शन की। जी।
ये बात अभी भी यहाँ जिक्र हुआ है।
प्रबीर, हमने शुरू युद्ध से किया, भीषण विभीषिका जो होती है युद्ध के इर्द गिर्द और जिस तरह से हमले होते हैं, जो हमारे पड़ोसी देश से खबर आ रही है वो भी काफ़ी परेशान करने वाली खबर है। वहाँ एक आत्मघाती हमला होता है जिसमें पचपन से अधिक की मौतों का जिक्र हो रहा है, कितने लोग मारे जाएंगे, मारे गए हैं, इसका एग्जैक्ट फिगर आने में अभी समय लगेगा, लेकिन दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान में इस तरह के हमले लगातार बढ़ रहे हैं, जो हमारे लिए एक चिंता का सबब है।
देखिए, ख़ास तौर पे ये जो हमला हुआ है, ये तालिबानी शक्तियों की बात कह रहे हैं, जो मुस्लिम फंडामेंटलिस्ट काइंड ऑफ फोर्सेस है उसकी बात हो रही है। और उन्होंने हमला किया ऑल्सो ऐसे जगहों पे जो कि तालिबान, प्रो तालिबान रैली कहा जा रहा है।
जी।
तो मतलब दो फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस के बीच में टक्कर, पर खतरा पाकिस्तान मुल्क के लिए ये सबसे बड़ा खतरा है कि ऐसी ताकतें अगर बढ़ते हैं, ये पख्तूनख्वा में हुआ है, ऐसे ताकतें अगर बढ़ती है तो ये ताकतें पाकिस्तान के अंदर उनके पास आर्म्स है, दिख रहा है, और इस ऐसे लड़ाई अगर होगी तो पाकिस्तान राष्ट्र को तहस नहस करने की क्षमता रखती है।
आपस में टकराव दिखाई दे। जी।
हमें भी इससे सबक लेना चाहिए कि रिलीजियस फोर्सेस को बढ़ावा देना आसान है, जो पाकिस्तान ने किया और ये अफ़गानिस्तान को देखते हुए किया था, वही शक्तियाँ इस वक्त पख्तूनख्वा में हुआ है, अफ़गानिस्तान के पास ही हुआ है, सटा हुआ इलाका है, वहाँ पर हुआ है।
सटा हुआ इलाका है।
वही फोर्सेस इस वक्त पाकिस्तान में भी विभाजनकारी रास्ता ले रहा है और इसमें पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर दोनों जगहों पे इसकी शंका है कि इसका असर पड़ेगा, अफ़गानिस्तान में पड़ेगा, पाकिस्तान भी पड़ेगा। और ये अगर चले, पाकिस्तान एक नाभिकीय अस्त्र, atom atomic power, bomb power है, Nuclear bomb उनके पास है, ऐसे जगह पर अगर अस्थिरता चलेगा तो हमारे लिए अच्छा नहीं है।
जी। Nuclear bomb है, जी।
और ये हमारे लिए भी एक क्या कहेंगे, सबक है कि इस रास्ते में हमें, क्योंकि हमारे यहाँ भी ऐसी शक्तियों को हम बढ़ावा दे रहे हैं, Manipur जिसका एग्जाम्पल है, तो ये हमारे लिए भी अच्छा नहीं है।
सबक है, डर, एक हाँ, सबक है। जी।
पाकिस्तान से कम से कम हमें एक नेगेटिव सबक तो सीखनी चाहिए कि ये हमको इस रास्ते पे जाना हमारे लिए कितना खतरनाक है।
जी। जी हाँ, एक बात बहुत साफ है, आपने जिक्र Manipur का किया, दिल्ली के बगल में Nuh जल रहा है, यानी जो धार्मिक उन्माद है वो किसी को छोड़ता नहीं है और पाकिस्तान ये सबक हमें बार बार देता रह रहा है और ये हमारे लिए भी एक खतरे की घंटी हो सकती है।
विभाजन आसान है, जोड़ना दिक्कत की बात होती है, उसमें मेहनत लगता है, वक्त लगता है, पर विभाजन आसान होता है। पर विभाजन का जो फल है उसका क्या कहेंगे, कीमत जो चुकानी पड़ती है वो बहुत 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 वक्त लगता है और कीमत काफ़ी भारी हो सकता है।
बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है। हम्म। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। पाकिस्तान की यह तस्वीर, यह खबर हम सबको डराती है और हमें डरना भी चाहिए, क्योंकि धर्म आधारित हिंसा धर्म आधारित कट्टरता, नफरत सिर्फ नफरत को जन्म देती है, सिर्फ मौतें, मौतें और मौतें होती हैं। हम किस तरह से देश और दुनिया को इस नफरती अंजाम से बचा सकते हैं, यह सोचना, समझना और हस्तक्षेप करना बहुत जरूरी है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।